Hello everyone, welcome back to my channel. यहाँ पे बागा में मोर बोले उस गाने का श्रीदेवी का मेकअप लुक शेयर कर रही हूँ, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और पोन्स का मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया अपने फेस पे। यहाँ पर बायोटिक का जो कि टोनर है, हाइड्रेट रखता है फेस को, मैंने वो यूज़ किया। उसके बाद में सीरम यूज़ किया, जो कि फेस को आपका लुक ना एक ग्लोसी टाइप बना देता है इससे। तो ये बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे आप अब्जॉर्ब हो जाएगा फेस के अंदर। फिर मैंने प्राइमर यूज़ किया है, प्राइमर भी बहुत अच्छा है और फेस पे मेकअप करने में प्राइमर ना हो तो मज़ा ना आए। तो यहाँ पे प्राइमर अपने फेस पे अप्लाई किया है, जहाँ पे मुझे हाईलाइट करना है मैंने वहाँ पे ज़्यादा अप्लाई किया है। और बाकी अपने फेस पे हाथों से, फिंगर से मैंने ब्लेंड कर लिया। फिर मैंने अपनी आइज़ के ऊपर कंसीलर लगाया है, ताकि मेरा जो आई शेडो है जो उभर के आए। उन्होंने आई शेडो ना पिंक कलर का लगाया था, जो कि बहुत ज़्यादा कम दिख रहा है, ज़्यादा नहीं शो हो रहा है फ़ोटोज़ में, मैंने देखा था अच्छे से क्लोज़ करके। तो यहाँ पे मैंने आई शेडो को कंसीलर को मैंने अपने ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करने के बाद आई शेडो में मैंने पिंक कलर यूज़ किया है, जो कि मैंने आ, उनके आइज़ पे देखा था। पिंक कलर का उन्होंने आई शेडो यूज़ किया है। तो मैंने रोज़ ब्यूटी का आई शेडो पैलेट से आई शेडो पिक किया और यहाँ पे मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ अपने ब्रश की हेल्प से। और यहाँ पे फेक आईलेंस फेक आईलेंस और ग्लू दोनों हैं ये, जो कि मैं अप्लाई कर रही हूँ। और मेकअप लुक में करने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो फेक आईलेंस का मैं ये बता रही हूँ कि आप फेक आईलेंस कहीं से भी परचेस करें, कैसी भी परचेस करें करें, तीस रुपये वाली भी आती है, आप वो भी परचेस कर सकते हैं, लेकिन बस ग्लू अच्छा होना चाहिए, जो कि मैंने ग्लू यूज़ किया है। मैं आपको किसी और वीडियोस में आपको क्लियरली बता दूँगी कि कौन सा ग्लू अप्लाई करना चाहिए और किस टाइप की आइज़ पे किस टाइप की फेक आईलैश लगाना चाहिए। तो बस मैं वही यहाँ पे मैंने अपना काजल अप्लाई किया है। उन्होंने ना काजल बहुत आ, मोटा थिक लगाया था, तो बस मैंने भी वैसा ही लगाया है। आ, काजल है ए डी एस का, जो कि लोकल मार्केट से ख़रीदा था मैंने। और यहाँ पे मैं आई शेडो पैलेट से ही ब्लैक ब्लैक कलर से अपने आईब्रो फील कर रही हूँ। आई शेडो में black colour and cocoa colour आता है, तो आप उसी से अपना आईब्रो फील कर सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ परचेस करो और फिर ही। तो यहाँ पे आई शेडो को मैं नीचे भी आइज़ के नीचे लगा लेती हूँ, क्योंकि मेरी आइज़ ना काफ़ी छोटी है, तो मुझे थोड़ी सी बड़ी दिखानी है। वैसे मेरे फेस के अकॉर्डिंग ठीक है, मेरा फेस भी छोटा ही है। तो यहाँ पे मैंने उसे यूज़ किया है। और फिर यहाँ पे एक टिक दे रही हूँ, टिक ट्रिप जो भी समझो आप। तो यहाँ पे मैंने ना फाउंडेशन लिया है। ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट ऑप्शन है ये। मैंने फाउंडेशन लेक्मे का है, जो कि अच्छा ब्रांड है, सभी यूज़ करते हैं ज़्यादातर। और यहाँ पे मैंने सीरम लिया है ताकि मेरी ड्राई स्किन है तो इस पे ना अच्छा सा ग्लो आ जाए। उनके फेस पे काफ़ी ग्लो था तो बस मैंने फाउंडेशन को अपने फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर लिया है। डिप डिप करके अपने फे, पूरे फेस पे अप्लाई किया है। अप्लाई करने के बाद अपने निक पे भी अप्लाई कर रही हूँ और जो बचा था वो अपने हाथ पे लगा लिया। और यहाँ पे मैंने मेकअप फिक्सिट को मैंने फाउंडेशन ब्रश पे स्प्रे किया और फिर अपने फेस पे अच्छे से ब्लेंड कर लिया पूरे फेस पे तो लुक बहुत अच्छा आता है। और ड्राई स्किन वालों के लिए ये बेस्ट ऑप्शन होता है। मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो यहाँ पे मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया। अपने गले पर भी ब्लेंड कर देना फाउंडेशन ताकि मेकअप करते टाइम ना आपका फेस अलग और गला अलग ना दिखे। तो यहाँ पे मैंने कम्पैक्ट पाउडर यूज़ किया है और फिर मैंने अपने चिक्स पे हाइलाइटर और ब्लेशर वगैरह लगाया है। तो यहाँ पे मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है। तो हाइलाइटर को मैंने ब्रश की हेल्प से जहाँ पे मुझे हाईलाइट करना था मैंने वहाँ पे हाईलाइट किया है। और मेरा फेस कुछ ज़्यादा ही चमक रहा है, उनका फेस थोड़ा स्किन टाइप मेकअप दिख रहा है और मेरा फेस वाइट ज़्यादा है क्योंकि मैंने ना सनलाइट में मेकअप किया था और जहाँ मुझे हाइलाइटर की ज़रूरत थी वहाँ पे मैंने छोटे ब्रश से अपने फेस को हाईलाइट किया है और यहाँ पे मेकअप फिक्सिट से मैंने अपने फेस को, मेकअप को फिक्स कर लिया है और फिर अब्जॉर्ब करने के लिए पाँच मिनट वेट किया। लिप लाइनर को मैं अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि ना मेरे पास इस कलर की लिपस्टिक नहीं थी इसीलिए मैंने ये लिप लाइनर यूज़ किया है और लिप लाइनर से मैंने अच्छे से अपने लिप्स पे अप्लाई किया है और उसके बाद मैंने ना आ, इनका ना ग्लिटरी ग्लिटरी टाइप का था तो मैंने आई शेडो पिक किया है। आप भी आपके पास भी कोई मेकअप लुक ना हो मतलब आ, कोई मेकअप लुक आप क्रिएट कर रहे हैं और उसमें आपके पास सेम कलर की लिपस्टिक ना हो तो यहाँ पे मैंने बेसलिन अप्लाई किया है। और फिर मैंने आई शेडो पे जो आई शेडो पे लगाते हैं ना वही मैंने पिंक कलर यूज़ किया है। और पिंक कलर मैंने अपने लिप्स पे लगाया है ताकि मैंने देखा था उनका जो कि बहुत ग्लिटरी ग्लिटरी टाइप की उनकी लिपस्टिक थी जो कि बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही थी और बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी अट्रैक्टिव वगैरह। तो यहाँ पे मैंने ना हेयर स्टाइल भी किया है। हेयर स्टाइल भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा सिंपल हेयर स्टाइल है उनकी। आ, बीच की मांग निकाली और साइड में से पफ बनाया और ये मैंने चिमटी से सिक्योर कर लिया है और ये दोनों साइड सेम ही करना है आपको। यहाँ पे बहुत ज़्यादा सिंपल है, आप कहीं पर जा रहे हो शादी पार्टी में तो आप क्रिएट कर सकते हैं। और ये रहा।
मोरनी बागा मा बोले आधी रात मा मोरनी बागा मा बोले आधी रात मा छनन छन चूड़िया।
छन छन चूड़िया खनक गई देख साहिबा चूड़िया खनक गई हाथ मा मोरनी बागा मा बोले आधी मोरनी बागा मा बोले आधी रात मा मोरनी बागा मा बोले आधी रात मा।